आज हमारे साथ है एड़ोकेट शुरेश चिंद्रा जी सर आपका हमाया चलिमें स्वागत है बहुत-बहुत साथ उबाद आज जब पूजन चाहिए आज हमारे देश की अर्थविश्तर लगातार बिगडती ही जा रही है जो पहले कभी 32 साल पहले सोने की चिडिया जिसे कहा जाता था उसकी लगातार अर्थविश्तर बिगडती ही जा रही है उसके पीछे क्या कारण है देखेगा निशा जी इसमें कोई दोराएं नहीं कि आजादी से पहले और अंग्रेजों की सरकार से भी पहले मुस्लिम राजाओं की भी सरकार से पहले ये देश वास्तम में सोने की चिडिया होता था इतने खजाने होते थे और प्राकृतिक खजाने भी हैं आप देश के किसी भी तो प्रदेश में चले जाएगा कहीं आपको खनिज हैं लोहा है तामा है कोईला है यहां अबरक है इस तरह के जो राशानेक तत्यों हैं ये सब मिलते हैं फसल के मामले में अग्रिकल्चर फिल्ड में सभी तरह का अन भारत देश की जमीन पैदा करती है जबकि इस तरह का सुभाव किसी भी देश का नहीं है वहां की भागले के इस्तिती इस तरह की नहीं है तो वास्तम में हमारा देश सोने की चिडिया था लेकिन समय समय पर इस समिधान लागू हो गया, बावा साहिब के सिद्धांदों पर सरकार को काम करना चाहिए था, वो नहीं हुआ, क्यों को लोगों ने अपने खान, दान, बंस, परंपरा के लोगों को देश को लुटाना सुरू कर दिया, अभी हाल में निसाजी आपने देखा हुआ, सुना होग निस सुनी होगी अखवारों में, कि विजय माल्या, नीरब मोदी और अनेक अनेक लोग मेरे देश को खजाने को लूट करके चले गए, कैसे चले गए वो लोग, तो जब मेरे देश का खजाना, मेरे देश की मुद्रा, जो रिजर बैंक उतने ही नोट चापती है, जितना म और देश के लोगों के पास सौने की मात्रा होती है, उसी अनुपात में रिजर बैंक नोट बनाती है, नोट चापती है, तो जब हम इस चीज को देखें, तो भारत देश आर्थिक छित्र में बहुत मजबूत था, लेकिन इन मनवादियों की सरकारों में, विजय माल्या ज जूटे जूटे आंकडे दे करके बैंकों से रिण लिया, जो फाइनेंस कंपनियां थी, उनको लोन लिया, और उनको अपने हित्में इस्तेमाल करके, अपने यारे प्यारे रिष्टिदारों परवारों के हित्में इस्तेमाल करके, नहीं तो निशाजी आप देखेगा, इ एक माजाय भाई भारत देश का सबसे अमीर है और एक भाई डिवालिया है क्या विचित्र विवस्ता है इस तरह करके देश को लूट लिया गया है पैसे को लूट लिया गया है और आज मेरा भारत देश आर्थिक मंदी से जूज रहा है और मैं नहीं कह रहा हूं इस देश का आज का RBI के गवर्नर दाज साब कहते हैं और उन्होंने तो बैंकों को चेता है अभी है बिलकुल तरोताज आज सुबह का रिपोर्ट है न्यूज है कि RBI के गवर्नर ने बैंक के मुख्याओं से कहा है कि अभी और इससे बुरी हालत होने वाली है इसलिए चोकरना रहने की जूरूत है और इतना ही नहीं यह तो जो आज सत्ता में लोग हैं उनके फाइनेंस मुनिस्टर ने माना है निर्मला सीतारवन ने माना है कि देश आर्थिक मंदी से जूज रहे पिछले वाले जो आर्बिय के गवर्नर है रगुराम राजिन साहब ने भी तभी तो पत छोड़ा था जब लूट पार्ट में लगे थे उनकी बात यह रगुराम राजिन साहब नहीं मान रहे थे तो उन्होंने आखिरकार अपना पत छोड़ दिया और नीती आयो आज का प्लानिंग कमिशन उनके डिप्टी जो प्रेशिरंड है उपाद्यक्ष है राजिव जी उन्होंने भी इस बात को माना हाला के हमको दोस्त देते हैं कि विपक्षी दल हमको बदनाम कर रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं है आर्थिक मंदी से देश मेरा जूज रहा है और तबी तो और इसमें कोई और दोसी नहीं है ना कोई साधण जंता दोसी है आज जी स्टेश में इतनी बार बदलाब कर दिए तो क्या मतलब है ये सरकार हैं और कंभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले